मत्ती रजित सु समचार ग्यार्मा अध्याय जब इश्यु अपने बारह चेलों को आग्या दे चुका, तो वह उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। युहना ने बंदी ग्रह में मसी के कामों का समचार सुनकर अपने चेलों को उससे यह पूछने भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बात जो हैं। युहना ने उतर दिया कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वह सब जाकर युहना से कह दो कि अंधे देखते हैं और लंगले चलते फिरते हैं। कोड़ी शुद्ध किये जाते हैं और बहिरे सुनते हैं मुर्दे जिलाये जाते हैं और कंगालों को सुसमचार सुनाया जाता है और धन्य है वह जो मेरे कारण ठोकर न खाए जब वे वहां से चल दिये तो ईशु यहनना के विशय में लोगों से कहने लगा तुम जंगल में क्या देखने गए थे क्या हवा से हिलते वे सरकंडे को फिर तुम क्या देखने गए थे क्या कोमल वस्तर पहने वे मनुश्य को देखो जो कोमल वस्तर पहनते हैं वे राजभा तो फिर क्यों गये थे? क्या किसी भविश्वत्ता को देखने को? हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ, बरन भवश्वत्ता से भी बढ़े को. यह वही है जिसके विश्य में लिखा है कि देख, मैं अपने दूद को तेरे आगे भेशता हूँ, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार कर मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो स्त्रियों से जन्मे है, उनमे से युहना बप्तिस्मा देने वाले से कोई बड़ा नहीं हुआ, पर जो स्वर के राज में छोटे से छोटा है, वै उससे बड़ा है. युहना बप्तिस्मा देने वाले की दिनों से अब तक स्वर के राज पर जोर होता रहा है और बल्वान उसे छीन लेते हैं। युहन्ना तक सारे भवश द्वक्ता और व्यवस्ता भवश द्वानी करते रहें। और चाहो तो मानो एलिया जो आने वाला था वे यही है। जिसके सुनने के कान हो वे सुन दे। और तुम ना नाचें। हमने विलाप्त किया और तुमने च्छाती नहीं पीती। क्योंकि युहन्ना ना खाता आया और ना पीता। और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है। मनुष का पुत्र खाता पीता आया। और वे कहते हैं कि देखो पेटू और पियक्कड महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र पर ग्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है तब वे उन नगरों को उलाहना देने लगा जिन में उसने बहुतेरे सामट के काम किये थे क्योंकि उन्होंने अपना मन नहीं फिराया था हाए खुराजीन हाए बेटसैदा जो सामर्थ के काम तुम में किये गए यदि वे सूर और सैदा में किये जाते तो टाट ओड़कर और रात में बैठकर वे कप के मन फिरा लेते परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी और हे कफर नहूं क्या तू स्वर्ग तक उचा किया जाएगा तू तो अधुलोग तक नीचे जाएगा जो सामर्द के काम तुझ में किये गए यदि सदोम में किये जाते तो वे आज तक बना रहता पर मैं तुमसे कहता हूँ कि न्याय के दिन तेरी दशा से सदोम के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी उसी समय ईशु ने कहा हे पिता स्वर्ग और प्रत्वी के प्रभू मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि तू ने इन बातों को ग्यानियों और समजदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रगट किया है हाँ हे पिता क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौपा है और कोई पुत्र को नहीं जानता केवल पिता और कोई पिता को नहीं जानता केवल पुत्र और वे जिस पर पुत्र उसे प्रगट करना चाहे हे शब परिश्रम करने वालो और बो में विश्राम पाओगे क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है कर दो बोला है कर दो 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 कर दो二 स्थाफ लाष्वड में झाल झाल